तो इस साल की सेल में आपको एक एसी खरीदना है, बजट है 35,000 के करीब। बहुत सारा एसी मॉडल अवेलेबल है, तो अभी आप खुद रिसर्च करने बैठोगे तो आप कंफ्यूज होकर ऑफर मिस कर सकते हो, इसीलिए ये वीडियो आपके लिए है। मैं पिछले 1 वीक से 50 से 100 यूट्यूब वीडियोस देख के अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे सारा रिव्यूज को ध्यान से पढ़ के आपके लिए 3 ऐसे एसी मॉडल लाया हूँ जो कि लॉन्ग टर्म यूज के लिए आपके लिए सबसे बेस्ट होगा। कि एसी आप बार बार नहीं खरीदोगे, सिर्फ एक बार खरीदोगे और उसको सालों साल चलाओगे। स्पेशली इसको ध्यान में रखते हुए मैं आपके लिए ये 3 एसी मॉडल चूज किया हूँ। वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि एंड में मैं आपको एक एसी मॉडल बताया हूँ जो कि आपका बजट अगर सबसे कम है तो आपके लिए वो एसी मॉडल सबसे बेस्ट होगा। आपको अगर एक इंडियन ब्रांड का एसी चाहिए तो आपके लिए ये blue star 1.5 ton 3 star AC best होगा। इस एसी में आपको 5 in 1 convertible mode, turbo cooling और 100% कवर कॉइल के साथ बाकी जो जो फीचर्स आज की डेट में एक मॉडर्न एसी में होना चाहिए सब कुछ आपको देखने को मिल जाता है। सारा फीचर्स बता के आपको बोर नहीं करूंगा, स्क्रीन पे वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हो। इस एसी का कूलिंग को लेके आपको कोई भी परेशानी नहीं होगा, क्योंकि इसमें 5010 वाट का कूलिंग कैपेसिटी दिया गया है जो कि 1.5 ton 3 star AC के रेंज में बेस्ट है। ये एसी आराम से एक 150 स्क्वायर फीट का रूम पे जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट लगता है उसको आराम से कूल कर लेगा। ये जो एसी है ये एक स्मार्ट रेडी एसी है, यानी कि एसी में कोई भी स्मार्ट फीचर्स पहले से नहीं दिया गया है। टेक्नीशियन गाय को कुछ एक्स्ट्रा पैसा देके एक ऐसा डिवाइस लगा सकते हो एसी के साथ, स्पेशल डिवाइस आता है, उसको लगाने के बाद आपका एसी स्मार्ट हो जाएगा, जिससे आप वाईफाई के थ्रू कनेक्ट करके आपके फोन के थ्रू कंट्रोल कर सकते हो सारा फीचर्स। एसी में आपको 1 year comprehensive warranty, 10 year compressor warranty और 5 ईयर पीसीबी पे वारंटी देखने को मिल जाता है, जो कि आजकल हर एक एसी में देखने को मिलता है। इस एसी को कंसिडर करने से पहले इस एसी का दो खराब पॉइंट है वो जान लो। इस एसी का जो नॉइज लेवल है वो दूसरे ब्रांड के मुकाबले थोड़ा ज्यादा है। सेकंड, इस एसी का after sale service Blue Star हर एक जगह में अच्छा नहीं दे पाता है। रूरल एरियाज में इसका आफ्टर सेल सर्विस थोड़ा पुअर है, पर अगर आप थोड़े बिग सिटीज, टीयर 1 सिटीज में रहते हो तो आपके लिए कोई भी परेशानी नहीं होगा, आफ्टर सेल सर्विस बेस्ट होगा। इसी का बेस्ट डिस्काउंटेड बाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप उधर से जाके अभी का प्राइस चेक कर सकते हो। नॉर्मल डेज पे एसी 35,000 या फिर 36,000 के अराउंड देखने को मिलता है, पर सेल में आपको इजीली ये एसी ऑल कार्ड डिस्काउंट या फिर सब कुछ ऑफर लगाने के बाद 33,000 या फिर 34,000 के अराउंड जरूर देखने को मिल जाएगा। दूसरे एसी मॉडल पे जाने से पहले आपको मैं एक चीज बताना चाहता हूँ, इस प्राइस रेंज में 35,000 के अराउंड में आपको एक 3 स्टार एसी देखने को मिलेगा, कोई भी 5 स्टार एसी देखने को नहीं मिलेगा। 5 स्टार एसी के लिए आपको 40,000 के अराउंड स्पेंड करना होगा। जो जो एसी मॉडल मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा उन सभी का 5 स्टार मॉडल भी अवेलेबल है, तो सभी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बाइंग लिंक दे दिया हूँ। आपको अगर 3 स्टार खरीदना है तो 3 स्टार खरीद लो, आपको अगर 5 स्टार खरीदना है तो 5 स्टार खरीद लो। सभी मॉडल एकदम बेस्ट है मार्केट में। अगर आपको एक ऐसा ब्रांड का एसी खरीदना है जिसका सिर्फ एसी में ही एक्सपर्टीज है तो आप जापानीज ब्रांड डाइकिन ले सकते हो। 35,000 का रेंज में आपको डाइकिन का मैं ये वाला मॉडल सजेस्ट करता हूँ। देखो ये एसी पर्सनली मैं खुद यूज करता हूँ, इसका कूलिंग जो है सबसे जबरदस्त है।
सबसे कम टाइम में ये एसी आपका रूम को बहुत ही जल्दी जल्दी कूल कर देगा। अच्छे कूलिंग के साथ इस एसी का जो एयर थ्रो है वो बहुत ही ज़्यादा तेज है। इस एसी में आपको कोई भी कन्वर्टेबल मोड नहीं मिलेगा, पर आपको एक इकोनो मोड करके फीचर्स देखने को मिलता है। वो कन्वर्टेबल मोड के बराबर ही है। उसका अगर ऑन करोगे तो आपका एसी ऑटोमेटिकली उसका पावर रिड्यूस कर देगा और जितना रिक्वायरमेंट होता है एक रूम को कूल करने में सिर्फ उतना ही पावर ये एसी कंज्यूम करेगा, बाकी नहीं करेगा। आपका रूम को ओवर कूल नहीं करेगा। इस एसी का सारा फीचर्स आप स्क्रीन पे वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। फीचर्स में कोई भी कमी नहीं है, सब कुछ फीचर्स देखने को मिलता है, पर सिर्फ कन्वर्टेबल फीचर्स नहीं है, उसके जगह ये इकोनो मोड दिया गया है। बाकी जितना फीचर्स आजकल के दूसरे एसीज में आता है सभी इसमें अवेलेबल है। मैं खुद इस एसी को यूज़ करता हूँ और मार्केट में जितना रिसर्च किया हूँ, जितना रिव्यूज़ पढ़ा हूँ, उससे पता चलता है कि ये एसी बहुत ही ज़्यादा अच्छा कूलिंग करता है और सर्विस भी इस एसी का बहुत ही बढ़िया है। कोई भी इशू आपको नहीं आएगा, आप ले सकते हो, बहुत ही बढ़िया होगा आपको। आपके 35,000 के अंदर ये एसी आप अगर परचेस करोगे तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया एक ऑप्शन हो जाता है। एसी में वारंटी आपको सेम देखने को मिलता है, 1 साल का एसी में पूरा वारंटी, कंप्रहेंसिव वारंटी और 5 साल का पीसीबी का वारंटी और 10 साल का कंप्रेसर पे वारंटी आपको देखने को मिल जाता है। डिस्काउंटेड बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, आप उधर से जाके अभी का प्राइस चेक कर सकते हो। ये एसी नॉर्मल डेज पे आपको 37,000 के अराउंड देखने को मिलता है। थोड़ा महंगा है दूसरे एसी ब्रांड के मुकाबले, क्योंकि ब्रांड ही ऐसा ही थोड़ा ब्रांडेड कंपनी जैसा है, बहुत ही महंगा ब्रांड है। पर सेल में आपको ये एसी ऑल कार्ड डिस्काउंट सब कुछ लगाने के बाद आराम से 35,000 के अंदर देखने को मिल जाएगा। आप उसको ले सकते हो, आपके लिए बहुत ही बढ़िया होगा ये एसी। देखो आजकल हर एक एसी में स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन आता है, इन सभी एसी में भी है, पर फिर भी मैं कहता हूँ मेरा रिकमेंडेशन रहेगा आप एक जरूर स्टेबलाइजर को खरीदो, क्योंकि इन्वर्टर एसी का पीसीबी बहुत ही महंगा आता है, पर एक स्टेबलाइजर आपको 2 से 3 हजार रुपये के अंदर जरूर मिल जाएगा। अगर आप 1.5 ton AC use कर रहे हो या फिर खरीदने के लिए सोच रहे हो, उसके साथ एक स्टेबलाइजर जरूर खरीदना। बेस्ट 3 स्टेबलाइजर का बाइंग लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, आप उधर से जाके अभी खरीद सकते हो। अगर आप एक स्मार्ट एसी ढूंढ रहे हो बजट में 35,000 के अंदर, जिसमें सारा फीचर्स भी देखने को मिले और ब्रांड भी बहुत ही बढ़िया हो और वो एसी कूलिंग भी बहुत ही मस्त करता हो, तो आप ले सकते हो पैनासोनिक 1.5 ton 3 star AC. देखो ये एसी बहुत ही पॉपुलर है उसके स्मार्ट फीचर्स की वजह से, वो भी कम प्राइस में। कम प्राइस है तो आप सोच रहे हो कि कोई भी क्वालिटी में कंप्रोमाइज किया गया है, पर ऐसा नहीं है। पैनासोनिक जैसा रेपुटेड ब्रांड का एसी है तो क्वालिटी में कोई भी कंप्रोमाइज नहीं किया गया है। ये वाला एसी मेरे एक फ्रेंड के घर में है, वो इसी साल 2024 के स्टार्टिंग में खरीदा है। अभी तक उसके एसी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आया है। कूलिंग भी बहुत ही मस्त करता है और इसका एयर थ्रो भी बहुत ही बढ़िया है, पर डाइकिन से थोड़ा कम है एयर थ्रो, पर दूसरे एसी के मुकाबले बहुत ही बढ़िया है। एसी में कूलिंग कैपेसिटी बहुत ही बढ़िया देखने को मिलता है, 5050 वाट का कूलिंग कैपेसिटी मिलता है, जो कि 160 स्क्वायर फीट तक का रूम को बहुत ही आसानी से कूल कर लेगा, चाहे उस पर डायरेक्ट सनलाइट लग रहा हो या फिर नहीं लग रहा हो। एसी में फीचर्स के कोई कमी नहीं है, हर एक फीचर्स प्रोवाइड किया गया है। आप स्क्रीन पे वीडियो को पॉज करके सारा फीचर्स पढ़ सकते हो। ये एसी मैं उनको रिकमेंड करता हूँ जिसको एक स्मार्ट एसी चाहिए, वाईफाई के साथ कनेक्ट करके मोबाइल के थ्रू, एलेक्सा और गूगल होम के थ्रू कनेक्ट करके वॉइस कमांड देके चला चलाने के लिए सोच रहे हो तो वो ले सकते हो। पर अगर आपका कोई भी ऐसा रिक्वायरमेंट नहीं है तो मैं आपको डाइकिन ही सजेस्ट करूंगा, पैनासोनिक नहीं, क्योंकि डाइकिन का कूलिंग और ये है वायर थ्रो है वो बहुत ही बढ़िया है और सर्विस भी बहुत ही बढ़िया है। पैनासोनिक का सर्विस आफ्टर सेल सर्विस में थोड़ा सा इशू है, टीयर 2 टीयर 3 सिटी में थोड़ा अच्छा नहीं है, पर टीयर 1 सिटी में बिग सिटीज में बहुत ही बढ़िया सर्विस पैनासोनिक भी प्रोवाइड कर देता है। एसी में वारंटी आपको सेम देखने को मिलता है, 1 year comprehensive warranty, 5 year PCB warranty और 10 ईयर कंप्रेसर पे वारंटी देखने को मिल जाता है। डिस्काउंटेड बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, आप उधर से जाकर अभी का प्राइस चेक कर सकते हो। नॉर्मल डेज पे AC 36,000 के अराउंड देखने को मिलता है, पर सेल में सारा ऑफर्स एंड कार्ड डिस्काउंट लगाने के बाद ये आपको 34,000 या फिर 33,000 के अंदर भी देखने को मिल सकता है। पर 35,000 के नीचे अगर मिल रहा है तो भी आप लोगे इसको, कोई भी इशू नहीं है, बहुत ही बढ़िया डील होगा आपके लिए। अगर आप सोच रहे हो इस एसी का लिस्ट में LG क्यों नहीं है, तो मैं हर एक यूट्यूबर की तरह LG को रिकमेंड नहीं करूंगा, क्योंकि LG में आपको कूलिंग कैपेसिटी बहुत ही लो देखने को मिलता है और एसी का प्राइस भी बहुत ही हाई होता है। तो हाई प्राइस देख के लो कूलिंग कैपेसिटी का एसी लेने का कोई भी मतलब नहीं है, क्योंकि लो कूलिंग कैपेसिटी का एसी आपका रूम को जल्दी जल्दी कूल नहीं करेगा और कूल करने में बहुत ही दिक्कत करेगा। आप खुद कूलिंग कैपेसिटी चेक कर सकते हो, एसी का स्टार रेटिंग पे जाके देखना, लिखा रहता है कूलिंग कैपेसिटी वाट में। जैसे LG का देखने को मिलता है 1.5 Ton 3 star AC में 4600 वाट, पर एक 1.5 Ton 3 star AC में कूलिंग कैपेसिटी 5000 से ऊपर होना चाहिए। मैंने जो जो एसी इस वीडियो में रिकमेंड किया हुआ आपको, उसमें सभी में 5000 के वाट के ऊपर ही कूलिंग कैपेसिटी आपको देखने को मिल जाएगा। अब मैं आपको बताऊंगा, अगर आपका बजट एकदम ही कम है, 30,000 के करीब है, तो आप गोदरेज का ये वाला 1.5 ton 4 star 5 in 1 convertible model ले सकते हो। और बजट अगर 33-34 थाउजेंड के करीब है तो आप गोदरेज का एक प्रीमियम मॉडल ले सकते हो, वुड फिनिश वाला ये वाला मॉडल, इसको ले सकते हो। पहले वाला मॉडल पे आपको प्राइस कम मिलेगा तो इसलिए उसमें आपको कूलिंग कैपेसिटी भी थोड़ा कम मिलेगा, इतना भी कम नहीं है, प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक ठाक है। और दूसरे वाला मॉडल जो वुड फिनिश वाला मॉडल है उसमें आपको कूलिंग कैपेसिटी बढ़िया देखने को मिलता है, 5000 वाट देखने को मिल जाता है। एसी में आपको हर एक फीचर्स देखने को मिल जाता है, सारा फीचर्स आप स्क्रीन पे वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हो। एसी में कोई भी इशू नहीं होगा, आप ले सकते हो, क्योंकि गोदरेज का अभी वारंटी में थोड़ा ऑफर्स चल रहा है। आपको 5 साल का कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देखने को मिलता है और 5 साल का पीसीबी पे भी देखने को मिलता है वारंटी, और 10 साल का कंप्रेसर पे वारंटी तो देखने को मिलता है। तो वारंटी के मामले में दूसरे ब्रांड के मुकाबले काफी बढ़िया हो जाता है ये गोदरेज का एसी, कम प्राइस में भी। तो 5 ईयर कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी ये थोड़े टाइम के लिए चलेगा, शायद कुछ ही महीनों के लिए चलेगा, बाद में ये इसको 1 ईयर कर दिया जाएगा। तो आप अभी लेने के लिए सोच रहे हो और आपका बजट कम है तो आप गोदरेज का एसी बिना झिझक के ले सकते हो, कोई भी इशू आपका नहीं आएगा। बस थोड़ा गोदरेज का आफ्टर सेल सर्विस जो है थोड़ा पुअर मिलेगा दूसरे कंपनियों के मुकाबले, पर वो जस्टिफाइड भी होता है क्योंकि उसका गोदरेज का जो प्राइस है वो बहुत ही कम आपको देखने को मिलता है दूसरे ब्रांड के मुकाबले। तो अगर आपको मेरा रिकमेंडेशन पसंद आया है, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारा एसीज का बाइंग लिंक दिया गया है, आप उधर से जाकर अगर बाई करोगे तो आप इनडायरेक्टली इस चैनल को सपोर्ट कर सकते हो फाइनेंशियली, जिससे मैं ऐसे ही आपके लिए नॉन स्पॉन्सर्ड कंटेंट लाता रहूंगा। और कोई भी सवाल हो आप बेझिझक कमेंट बॉक्स से पूछ सकते हो, मैं आपको 2 घंटे में जरूर रिप्लाई करूंगा, मेरा वादा है। एक 1.5 टन का एसी एक दिन में कितना बिजली लेता है जानना है तो ये वीडियो पे क्लिक करो।